हेलो सलाम नमस्ते सत श्री अकाल केम छो my name is Nalini and welcome to my kitchen. आज हम बनाने जा रहे हैं गोभी आलू की सब्ज़ी, लेकिन ये कुछ अलग हटके है। आप मेरे तरीके से बनाएंगे ना तो लोग बहुत पसंद करेंगे और ये रोज़ मांग मांग के खाएंगे। अक्सर हम एक ही तरह से कोई भी सब्ज़ी बनाते हैं तो घर के लोग बोर हो जाते हैं, लेकिन जब आप इस तरीके से बनाएंगे ना तो आप इसे पार्टी में भी बना सकते हैं और लंच और डिनर में भी आप पराठे, पूड़ी और रोटियों के साथ इसे सर्व कर सकते हैं। बड़ा ही आसान तरीका है, आइए देखते हैं मैंने इसे कैसे बनाया। एक कढ़ाई में एक चम्मच सरसों का तेल डालेंगे, तेल को गरम करेंगे, उसके बाद कटी हुई गोभी डालेंगे। गोभी को थोड़ा मैंने बड़ा बड़ा काटा हुआ है और इसे ना तकरीबन दो से तीन मिनट पहले पका लेंगे। दो से तीन मिनट पकाने के बाद मोटे और लंबे कटे आलू डालें। और आपको मैं बता दूं, सब्जियों के काटने के तरीके से स्वाद में अंतर आता है, ऐसा मेरे पिताजी बोलते थे, वो एक बेहतरीन शेफ थे। अब दोनों चीज़ों को अच्छे से मिलाइए और इसको ढक करके तकरीबन तीन से चार मिनट पका लें, जब तक कि इसमें हल्का सा गोल्डन ब्राउन कलर ना आ जाए। जब तक ये पक रहा है तब तक हम दूसरी कढ़ाई में इसका मसाला तैयार कर लेते हैं। कढ़ाई में डालेंगे एक छोटा चम्मच सरसों का तेल। तेल गरम होने के बाद आप उसमें डालें एक चम्मच जीरा, चुटकी भर हींग। उसके बाद लंबे कटे प्याज, प्याज को भी लंबा लंबा काटें, हल्का भूरा होने तक हमें भूनना है। जब तक प्याज पक रहा है ना तब तक ये देखिए गोभी आलू को देख लेते हैं। शिमला मिर्च कुछ डाइसेस में इस तरीके से मैंने काट लिया है, इसको भी मिला करके तकरीबन एक से दो मिनट और पका लेंगे। ये देखिए प्याज तकरीबन पक चुका है और इसके बाद हम डालेंगे हरी मिर्च बारीक कटी स्वाद अनुसार। मैं यहाँ पे ना हरी धनिया और जो प्याज आता है ना हरा वाला, वो दोनों बराबर मात्रा में डाल रही हूँ। हरे प्याज का टेस्ट बहुत अच्छा देता है गोभी आलू में। इसको मिक्स करने के बाद पतले पतले कटे मैं यहाँ पे टमाटर डाल रही हूँ और टमाटर को गलने तक पका लेंगे। जब तक टमाटर गल रहा है तब तक हम इसका मसाला तैयार कर लेते हैं। इसके लिए चाहिए होगा चार से पाँच चम्मच दही। आप उसमें थोड़ा पानी भी मिला सकते हैं, लेकिन ध्यान रहे उसमें गुठलियाँ ना रहें, उसमें हमें लम्स नहीं चाहिए। इसके बाद इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच हल्दी, लाल मिर्च स्वाद अनुसार, एक बड़ा चम्मच किचन किंग मसाला, एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर और एक छोटा चम्मच भुना पिसा जीरा। इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लें। अब हमारे ये मसाले का पेस्ट बिल्कुल रेडी है। ये देखिए टमाटर गलने स्टार्ट हो गए हैं। अब इसमें हमने जो ये मसाला बनाया था ना दही वाला, इसको डाल देंगे।
अगर आपको ना थोड़ा सा तरी चाहिए अपनी सब्जी में तो इसी स्टेज पे आप पानी मिला लें, गर्म पानी ही इस्तेमाल करें और दही को अच्छे तरीके से इसमें मिला करके दो मिनट के लिए हम फिर पका लेंगे। दो मिनट के बाद देखिए मसालों ने तेल छोड़ दिया है, अच्छे से मसाले पक गए हैं। अब इसमें जो हमने 80 प्रतिशत तक गोभी आलू पका लिया है ना, उसको डालेंगे। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक का बटन ज़रूर दबाएँ और सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें। इसके बाद नमक स्वाद अनुसार डालेंगे, लेकिन नमक पहले नहीं डालेंगे क्योंकि अगर आपने दही डालने से पहले नमक डाल दिया ना तो दही फट सकता है। नमक डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लें। देखिए ना कितना देखने में अच्छा लग रहा है और इतनी अच्छी खुशबू आ रही है कि मैं बता नहीं सकती। इसे ढक करके एक से दो मिनट और पका लेंगे ताकि सारे मसाले गोभी और आलू में अच्छे से मिक्स हो जाएं। लुक एट दिस, बन चुका है ये। हरी धनिया और हरा प्याज ना थोड़ा सा मैंने बचा लिया था, उसको इस स्टेज पे भी डालिएगा, बहुत अच्छा स्वाद आएगा। और ये देखिए मेरी सूखी सब्जी बनके रेडी हो गई है। पता है ढाबे और रेस्टोरेंट में भी इतना अच्छा स्वाद नहीं आएगा और प्योर है क्योंकि हमने घर में बनाया है तो इसकी प्योरिटी की तो बिल्कुल गारंटी है और स्वाद की गारंटी Nalini's Kitchen लेती है। अब इसे गर्मा गर्म सर्व करें, ऊपर से थोड़ी धनिया के साथ गार्निश करें और फुलके, रोटी, पराठा, पूड़ी के साथ इसका लुत्फ उठाएं।